ध्यान रखने योग्य कुछ बातें। एक, दाग धब्बों को हल्का करने के लिए टमाटर में नींबू के रस की कुछ बूंदें मिलाकर लगाने से त्वचा साफ होने में मदद मिलती है। दो, रिफाइंड तेल की जगह सरसों के तेल का इस्तेमाल करें, इसके सेवन से आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा। तीन, नींबू का पानी कंघी पर लगाकर बालों में फैलाने से बाल सुंदर हो जाते हैं। चार, खाने के तुरंत बाद नहाना शरीर के लिए नुकसानदायक होता है। पाँच, अगर आपके मुंह में छाले हो गए हों तो सुबह खाली पेट दही में केला मिलाकर मुंह के छालों पर लगाएं, आराम मिलेगा। छः, रात को सोने से पहले भीगे हुए सात बादाम के छिलके निकाल कर लें और उसमें थोड़ी मात्रा में मिश्री मिलाकर खाएं, इससे आंखों की रोशनी तेज हो जाती है। सात, ज़्यादा गर्म खाना नहीं खाना चाहिए, यह शरीर को नुकसान पहुंचाता है। आठ, मैदे की जगह आटे वाली चीज़ बनाकर खाएं और चीनी की जगह देसी घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। नौ, घर से बाहर निकलने से पहले चेहरे पर थोड़ी मात्रा में कुचले हुए टमाटर से धीरे-धीरे मालिश करें। दस, चाय के ऊपर पानी नहीं पीना चाहिए, यह शरीर को बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। ग्यारह, रोज़ाना सुबह खाली पेट पानी पीने से शरीर की कई बीमारियां दूर हो जाती हैं। बारह, सुबह खाली पेट तला हुआ चटपटा खाने से बचना चाहिए, नहीं तो शरीर में कई बीमारियां लग जाती हैं। तेरह, खाना खाने के बाद एक बड़ी इलायची खाने से खाना जल्दी हजम हो जाता है। चौदह, सिर को धोने के बाद बालों में तौलिया ज़्यादा देर न लपेटें, इससे बालों की चमक कम हो जाती है। पंद्रह, जो आलू ज़्यादा खाते हैं उनका वजन जल्दी बढ़ जाता है। सोलह, सुबह के समय दही खाने से खून बनता है। सत्रह, जिनके सिर पर बाल कम हो वह रात को सोने से पहले चने की दाल का पानी सिर पर लगाएं, इससे धीरे-धीरे बाल उगने शुरू हो जाएंगे। अट्ठारह, नहाने के पहले बालों में तेल लगाने से बालों की जड़ें मजबूत होती हैं। उन्नीस, ज़्यादा गर्म पानी से सिर नहीं धोना चाहिए, इससे सिर में खुश्की होती है। बीस, धूप में बाहर निकलने की वजह से चेहरे का रंग सांवला पड़ गया हो तो अंगूर का थोड़ा सा रस चेहरे पर मलें और जब रस सूख जाए तो चेहरे को साफ पानी से धो लें। इक्कीस, अगर आपको जुकाम ज़्यादा हो तो बेसन का हलवा बनाकर खाएं या फिर लस्सी वाली कढ़ी बनाकर खाएं, जुकाम में आराम मिलेगा। बाईस, अगर खाना बनाते समय हाथ जल जाए तो उसी समय कोलगेट लगा लें या फिर नारियल का तेल भी लगा सकते हैं, जलन कम हो जाएगी। तेईस, आलू खाने से आंखों की रोशनी तेज होती है। चौबीस, जिन्हें पेट की दिक्कत हो वह सुबह खाली पेट दालचीनी का काढ़ा बनाकर पिएं। पच्चीस, सोने से पहले नींबू चाटने से नींद अच्छी आती है। छब्बीस, जुकाम और नज़र की कमजोरी को दूर करने के लिए सौंफ की चाय बहुत ही फायदेमंद होती है। सत्ताईस, सुबह खाली पेट जीरा का इस्तेमाल से गुर्दे साफ होते हैं। अट्ठाईस, सौंफ खाने से याददाश्त भी तेज होती है। उनतीस, दालचीनी के सेवन से अल्सर से छुटकारा मिलता है और खाना भी जल्दी हजम होता है। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।